आप देख रहे हैं दखल न्यूज प्सपी देवेंद्र सिंग के आतन की कनेक्शन पर राजनी की कॉंग्रेस पर पाकिस्तान का पक्ष लेने कारो जमू कश्मीर में जानलेवा बर्फ वारी टीन जवान शहेद कुल आठ लोगों की मौर बोपाल की सांसल साद्मी प्रग्या को धंकी क्यानिकल भरी चित्थी पर पहुंची पुल इस जांच में जिली शेडोल जिला टिकेट साले में डॉक्टर्स की लापरवाही बारा धंटे में छे बच्चों की मौद और मध्यप्रदेश के श्रम मंत्री महेंद्र सिंग सी सोरिया ने कहा मैं सिंध्या का चंचा हूँ और हमेशा रहूँगा नवश्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं तखल नीउस खबरे विस्तार से जमू कश्मीर से ग्रफतार किये गए डिएसपी देवेंद्र सिंग के आतंकी कनेक्शन पर राजनीती गर्मा गई है कॉंग्रेस ने देवेंद्र सिंग के बहाने केंद्र सरकार पर निशाना साधा और सुरक्षा पर सवाल खड़े किये हैं अब भारतिय जंता पार्टी ने पलटवार किया है और कहा है कि कॉंग्रेस पार्टी हिंदूों को आतंकी घोशित करना चाहती है आतंक के मुद्दे पर धर्मला कर राजनीती करना चाहती है इसी के साथ बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा ने कॉंग्रेस पर पाकिस्तान का पक्ष लेने का रोप लगाया है बार्दी जंता पार्टी के प्रवक्ता संबित पात्रा ने कहा इसी देश की पुलिस ने देवेंद्र सिंग को गरफतार किया है कानून अपना काम कर रहा है, कॉंग्रेस ने वही किया जिसमें वह सक्षम है कॉंग्रेस ने एक बार फिर भारत पर हमला किया है और पाकिस्तान का पक्ष लिया है कॉंग्रेस के अधिर रंजन चौधरी ने इस मामले में धर्म को घुसाया हिंदू आतंगवाद का शब्द भी कॉंग्रेस ने ही इजात किया था पूरे इस प्रक्रण के पश्चात कॉंग्रेस ने वही किया है जिसमें कॉंग्रेस सक्षम है जिसमें कॉंग्रेस निपून है जिसमें कॉंग्रेस पारंगत है और वह है भारत के उपर हमला और पाकिस्तान को बचाने की कोशिश इस पूरे प्रक्रिया में कॉंग्रेस ने तुरंट आओ देखा न ताओ अधिरंजन चौधरी ने मिनिटों के अंदर धर्म ढूंड लिया आतंकवाद के उपर धर्म की राजनीती करना ये सदैव से कॉंग्रेस का तरीका रहा है कॉंग्रेस हिंदूओं को आतंगवादी सिद्ध करने का प्रयास कर रही है और भारत को हिंदूओं से खत्रा बता रही है वाटला हाउस एंकाउंटर को लेकर कॉंग्रेस के रवये पर सवाल खड़े होते रहे हैं कॉंग्रेस ने तराहूल गांधी पर हमला करते हुए संबित पात्रा ने कहा कि टुकडे टुकडे ग्यांग के साथ राहूल गांधी खड़े होते रहे हैं, कॉंग्रेस की ओर से इस मसले पर राजनीती की जा रही है, उन्होंने कहा कि पुलवामा हमले को लेकर कॉंग्रेस अ जीवित किया जाए उसको फिर से इन्वेस्टिगेट किया जाए किसने किया है यह पुल्वामा एटक कॉंग्रेस पार्टी मिसस सोनिया गांधी जी राहुल गांधी जी आम आस्किंग यू ऑन दे कैमेरा जीवित किया जाए किसने आतंकवादी हमला भारत पे किया था किसने पुल्वामा हमला किया था इसमें रती भरका भी आपके मन में आपके मस्तिस्क में आपके हृदय में संसे है क्या I challenge the Congress Party and I challenge the Congress President today if she doubts as far as the perpetrators of the पुल्वामा attack is concerned she should come on the camera and she should declare so संबित पात्रा बोले कि Congress को एलान करना चाहिए कि उन्हें देश की सेना पर विश्वास नहीं है Congress और पाकिस्तान में कुछ तो रिष्टा है जो बार बार वे उसी की भाशा बोलती है Congress की ओर से नए आर्मी चीफ पर तंज कसे जा रहे हैं संबित पात्रा ने कहा कि कुछ ही देर में पाकिस्तान Congress के नेताओं का बयान लेकर संव्वत राष्ट्रे चला जाएगा और भारत पन निशाना साभेगा देश के सामने सवाल है कि ये अजगर कौन है जो अपने देश अपनी मा को निगल जाना चाहते हैं जमुकश्मीर में लगातार हो रही बर्फ बारी जानलेवा साबित हो रही है कुपवाड़ा के माचिल सेक्टर में हिंस्खलन के कारण तीन जवान शहीद हो गए हैं सेना के पांच जवान फसे हुए है यही नहीं घाती में हिंस्खलन की चपेट में आने से पांच लोगों के भी मरने की खबर है सेना के सूत्रों के मताबिक पिशले 48 घंटों में हुई भारी बर्फ बारी के करण उतरी कश्मीर में कई जगां हिंस्खलन की घटनाएं सामने आई हैं इनमें तीन सैनिकों ने अपनी जानकवाई है जबकि एक अभी भी लापता है सेना के सूत्रों के मताबिक हिंस्खलन में फसे कई जवानों को बजाया भी गया है इसके अलावा मध्य कश्मीर के गंदर बल जिले के सोन मर्ग के गदनेरे छेतर के पास कूलान गाउं में हिंस्खलन की चपेट में आने से पांच लों की मत हो गई और कई घर छतिग्रस हो गए है हाला कि सेना ने इस इलाके में भी अपना बचाव अभ्यान शुरू कर दिया है यह इलाका शीनगर से सडक से कटा हुआ है यही कारण है कि बचावदल को यहां पैदल ही पहुशना पड़ा है कुछ दिन पहले साथ जनवरी को जमू और कश्मीर में एलोसी के पास पुंच जिले में हिंस्खलन हुआ था इसमें सेना के एक पोर्टर की मौद हो गई थी वहीं तीन अन्य पोर्टर खायल हो गए थे पुंच जिले में साथ जनवरी की रात बरफिला तुफान आया था इस दोरान पोस्ट पर तैनाथ पोर्टर इसकी चपेट में आ गए थे 12 सरकार ने एक तरफ जहां जमू कश्मीर में अनुचे 370 हटा दिया है और इसे केंदर शासित प्रदेश बना दिया है वहीं सरकार की तरफ से पाक अधिकरत कश्मीर को लेकर भी बड़ा बयान आया है केंदर मंतरी श्रीपद नाइक ने सेना प्रमुख के पियोके को लेकर दिये बयान पर प्रतिक्रिया दी है और कहा है कि इस पर विच्चार करेंगे ने सेना प्रमुख ने पियोके को लेकर कहा कि सरकार कहे तो पाक अधिकरत कश्मीर पर सेना एक्शन ले सकती है इसी बयान को लेकर अब केंद्र रक्षार राज्यमंत्री श्रीपद नायक की प्रतिक्रिया आई है नायक ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि इनका तो जजबा यही है इनको ये बोलना गलत नहीं है पर सरकार इस बात पर निश्चित तोर से गौर करेगी पिछले दिनों सेना प्रमुक कपत सम्हालने के बाद आर्मी चीफ मुकंद नर्वने ने मीडिया को संबोधित करते हुए संसत में हुए प्रस्ताफ का हवाला देते हुए कहा कि पूरा जम्मू कश्मीर हमारा है आस्थाई जम्मू कश्मीर भी हमारा हिस्सा है अगर पार्ले अधिकृत कश्मीर को लेकर केंद्रे ग्रह मंत्री भी संसत में साफ कर चुके हैं कि वो भारत का हिस्सा है कश्मीर से अनुछे 370 हटने के बाद से ही पाक अधिकृत कश्मीर पर एक्शन लेने की चर्चाएं आम है भोपाल से भाजपास आंसा साध्वी प्रग्या ठाकुर को जान से मालने की धमकी भरा पत्र और संदिक्द रसायन मिलने का मामला सामने आया है साध्वी प्रग्या ठाकुर का आरोप है कि उन्हें जान का खत्रा है पुलिस ने केस दर्च कर मामले की जाश शुरू कर दी है रसायन सहित पूरा लिफाफा कबजे में ले लिया गया है सुमवार देर रात को FSL की टीम ने भी साधवी प्रग्या ठाकुर के घर पहुँचकर मामले की तहकिकार शुरू कर दी है सांसस साध्वी प्रग्या सिंः ठाकुर के रेवरा टाउन इस्तद घर पर एक धम की भरा पत्र पहुँचते ही हर कम्प मच गया पत्र जिस लिफाफे में आया उस लिफाफे में जो रसायन मिला है विस्तम देख्थ है साध्वी प्रग्य ठाकुर के मुताबेक लिफाफे में एक चिठी थी जो उर्दों में लिखी हुई थी इसके साथ ही प्रधानमंद्री नरिन मोदी, ग्रहमंद्री अमिश्या, राष्ट्य सुरक्षा, सलहकार अजीद दोभाल और सांसत साध्वी प्रग्य ठाकुर का फोटो बना है जिस पर क्रॉस बना हुआ है साध्वी प्रग्य ठाकुर ने कहा कि इससे पहले भी मुझे कई धमकी भरे पत्र मिल चुके हैं जिसकी शिकायत मैंने पुलिस से की है लेकिन पुलिस ने इसे गंभीरता से नहीं लिया जो पत्र है तुमें और उसके साथ काफी कुछ पत्र लगे हुए है तो उसमें मारे प्रदान मंद्री जी और अजीड जीड डोवाल कश्मिर के राजिपाल जीड मेरा सब्सक्राइब क्रॉस लगा है और उसमें कुछ पदार थाया है जो पाउच में है उसमें कि अत्र एक और पाउच है ऐसे दो डवल पाउच है उसमें कुछ है जो की खतरनाक है उसको जड़ा सा खोलते पत्र पोला तो उसी समय इची उपने लगी तो मैंने तफ्दार पुलिस को कॉल किया पुलिस आई है पुलिस अलागरे वाई कर रही है जो पॉन कॉल्स पे आते हैं उसकी भी जानकारी दिया लेकिन अभी तो इसमें प्रग्या के पास पहुचे निफाफे में उर्दु में लिखी जो चिठी मिली है उसमें ग्रह मंद्रिया में शहा और उतर प्रदेश के मु डियाईजी इर्शाद वली ने बताया कि अक्टूबर महा में एक लिफाफा उनको मिला था वे घर में पढ़ा रहा था जिसको खुला गया तो उसमें एक पत्र मिला है साथ ही एक मार्कशीट प्रोविडेट फंड का एक कार्ड भी लिफाफे में था सांसद साभी प्रग्या ठाकुर ने बताया कि जब लिफाफा खुला तो उसमें मौजूद रसायन की वज़ा से हाथ में खुशली होने लगी मुझे चांग से मारने की कोशिश करने का काम राश्रे द्रोहियों का है मोदी शहाय योगी को मारने की बाद करने वाला एक बार मेरे सामने आ जाए हमें हतियार बारूत की जरूरत नहीं पड़ती हम खुद उनके लिए चलती फिरती मौद है मदवदेश के श्रम मंत्री महेंद सिंग सिसोधिया ने कहा कि मैं जोती रादित सिंध्या का चंचा हूँ और जीवन परियांत उनका चंचा रहूंगा महेंद्र सिंग सिसोधिया ने ये प्रतिक्रिया सांसत डॉक्टर केपी यादव के एक बयान पड़ दी है पिशले दिनों गुना के सांसत के पी यादव ने एक भाषर के दोरान श्रम मंत्री महेंद्र सिंग सिसोधिया को गुलाम कहा था इस पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए महेंद्र सिंग सिसोधिया ने कहा कि उन्होंने मुझे गुलाम नहीं चंचा कहा है इसमें क्या दिक्कत है अगर मैं जो तेरा दित्ते सिंध्या का चंचा हूं तो क्या गलत है कल तक डॉक्टर के पियादव स्वें सिंध्या के वाहन के पीछे नहीं दौरते थे क्या यदि उन्होंने मुझे टिकेट दिया मेरा जीवन सवारा मुझे क्याबनित मंत्री बनाया मैं सभाकिशाली हूं कि इतने बड़े व्यत्ति का चंचा हूं और जीवन परियाय रहूंगा मैं तो कहता हूं कि आप मुझे कड़ाई भी दे चंचा कड़ाई दोनों इखटा कर दो चंचा हूं तो हूं जीवन भर रहूंगा अंतिन सास तक रहूंगा राजनीती छोड़ परन्तु महाराच सिंध्या को नहीं जोड़ूंगा है अगर haid Abla, कि गाड़ी के पीछे नहीं दौरते देख्या मुझे महाराच ने टिकेट दिया तो, मेरा जीवन में समा रहा, मुझे मंतलीपत कैबिनेट का मना है कि इतने बड़े कद के बिक्ति का मैं चम्चा गहर हूं मैं तो चांगा कि आप मुझे कड़ाई भी दे दो तो चम्चा कड़ाई कटी कर दो पूरी तो हूं तो हूं तो क्या बाद है और जीवन परियंद रहूंगा अंतिन सांस तक रहूंगा राज नीती छोड़ दूंगा म तो यदि स्वर्गे रगुवीर सिंग यादव के पुत्र को यह मंजूर नहीं है कि कोई उनके पिता को शद्धांजनी देने आए उन्होंने कहा कि शिवरा सिंग चोहान मध्वदेश के लंदे समय तक मुख्यमंत्री रहे और 15 वर्षों में एक बार भी मुख्यमंत्री के रूप में अशोक नगर की जंता मध्वदेश में नहीं आती 15 साल में उन्होंने यहां की जंता को ठगने का काम किया है मैं इस बात के निंदा करता हूं कमलनाजी मध्वदेश के मुख्यमंत्री हैं उन्हें अशोक नगर लाया जाएगा डॉक्टर्स की लापरवाही से शेहडोल जिला अस्पताल में बारा घंटे में छे बच्चों की मौत हो गई शिशु गहन चेकितसा इकाई में चार बच्चों और बच्चा वाड में दो बच्चों की मौत के मामले से हरकंप मध्या है इसके बाद आननफानन में सौस्थर म परवंधन और डॉक्टर्स की लापरवाही सामने आ रही है इस घटना के बाद मध्यप्रदेश सरकार ने मंत्री कमलेश्वर पटेल भी अस्पताल का जायजा लेने के लिए शेहडोल जिला अस्पताल पहुचे हाला कि जिन बच्चों की मौत हुई है उनके परिजन उनको नहीं मिले लेगन उन्होंने शेहडोल जिला अस्पताल में सीमेचों डॉक्टर राजेश पांडे तथा अन्य स्टाफ से बात कर इस्थती का जायजा लिया हमने जिला चीकी साले का विजिट भी किया है वहां पे जाके परिजनों से भी चर्चा की है जो इनकी मृत हुई है उनके परिजन तो नहीं थे और भी जो हस्पिटल से में एडमिट थे उनसे भी चर्चा की है जिला के कलेक्टर और संभागी आईप से भी चर्चा की है वह और अगर इसमें कोई भी गलती हुई हो, कोई लापरवाही हुई हो, तो उसके खिलाब सक्तकारवाही करिए। तो कि मत्परदेश सरकार आपने देखा होगा, इमाने मुख्यमंत्री जी सिक्षा और स्वास को लेके काफी गंभीर है। और पूरे मत्परदेश में विवस्थाओं को ठीक करने का काम कर रहे है। शेतकुमारी, भटगाओं की फूलमती सिंग, पर्मनिया निवासी सूरज बैगा, कूटमा गाओं की अंजली बैगा, तथा हर्रा टूला की सुभाश बैगा के नाम शामिल है। लोग स्वास्थ और परिवार का लियान मंत्री तुल्सी सिलावट ने शेहडोल और सतना में बच्चों की मौत की सूचना मिलते ही परिवार के प्रती सम्वेदना व्यक्त करते हुए जाच क्या देश चारी किये। शेहडोल के जिला अस्पताल में छे वच्चों की मौत के मामले में सीम कमलनाथ ने तुरंद इसे संग्यान में लिया और स्वास्थ मंत्री तुल्सी सिलावट को इस मामले को तुरंद देखने को कहा। दोनों मासूमों की प्रारम दिख पीम रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ है कि मासूमों की मौत टीका करण से नहीं बलके सांस की नली में दूद के ठक्के जमने से हुई है। जिसको कलब करके छह बच्चों का कहा जा रहा है यह ऐसा नहीं है। एक्चुली SNCU में वो दो बच्चे हैं जो लंबे समय से भरती थे। SNCU में दो बच्चे थे एक 30-12-19 से और एक बच्चा आठ जनवरी से। जो बच्चा 30 दिसंबर को जो जिलास पताल शैडोल में ही जन्म लिया था। वो भी तब से स्वास की समस्या के कारण गंभीर स्तिती में था और उसकी भी मिरत्यू कल हुई है। और बाकी के जो चार बच्चों की बात है दो बच्चे पीकू में PICU कहलता है बच्चों का Intensive Care Unit और दो बच्चे पेडियाटिक वार्ड में इस तरह से डेट्स हुई हैं। निमोनिया के लेट स्थिती में आने के कारण उनकी जो इलाज रत था उपचार रत थे और उपचार के दोरान ही उनकी मृत्ती हुई है नगरे प्रिशाशन मंत्री जैवर्दन सिंग ने जोती रादेते सिंध्या को MP से रासभा सांसद बनाये जाने को लेकर कहा कि ये बड़े फैसले कॉंग्रेस अध्यक्ष सुनिया गांधी तै करती हैं और वो उनके हर बड़े फैसले का समर्थन करते हैं प्रिशाशन मंत्री जैवर्दन सिंग ने जोती रादेते सिंध्या को MP से राजसभा सांसद बनाये जाने को लेकर कहा कि वे सब बड़े फैसले कॉंग्रेस अध्यक्ष सुनिया गांधी करती हैं और वो सुनिया गांधी के फैसले का समर्थन करते हैं MP के राजसभा सीट के लिए कॉंग्रेस नेता जोती रादेते सिंध्या को भीज़ जाने का कॉंग्रेस हाई कमान पर दवाब बढ़ता जा रहा है गौरतलब है कि कमलनास सरकार के शिक्षावंत्री प्रभुराम चौद्री ने भी जो तिरदित्य सिंध्या को राजसावा सरस्ते बनाए जाने का समर्थन किया था चाचवाडा से कॉंग्रेस विधायक लक्षमान सिंध्य ने कमलनास सरकार से नाराज होने के देकर जैवर्धन सिंध्य ने कहा कि उन्होंने कभी C.A का समर्थन नहीं किया है उन्होंने सिर्फ इतना ही ट्विट किया था कि अब C.A के मुद्दे को छोड़कर विकास की बात करनी चाहिए लक्षमान सिंध्य जी जो मेरे काका है उनका मैंने ब्यान पड़ा है उन्होंने कहीं भी C.A का समर्थन नहीं किया है अब इसकी चच्चा जाता ना हो और दूसरी जो विकास की बात है वो की जाए लेकिन उन्होंने कहीं पर भी इसका समर्थन नहीं किया है समय ब्रेका है ब्रेकिवाद जल्द हाजरूंगे आप देखते रहे हैं रखा लिए संगीत की स्वद लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने ता चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ ता जोपड़ी से महलों ता ठेलों से मेलों ता पकदंडियों से सड़कों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राजडीती से कूटनीती त दखन न्यूद आप क्या है सिये के समर्था में निका लिए गई यह रैली मिला ग्राउंड से शुरू हुई और मुख्य बाजार होते हुए बस स्टेंड पर समाथ हो गई इस रैली में शामिल लोग भारत माता की फोटो और तेरंगे को अपने हाथ में लिये हुए थे बस स्टेंड पर आईजित सभा को जहां आरेसेस मेताओं ने संबोधित कर लोगों को सीये के बारे में बताया और विपक्ष के मेताओं से साब्धन रहने की बात करी ये रैली जो निकाली गई है हमारी संसद शर्वोच है जो उनके द्वारा जो शीये के संबंद में अध्यादेश जारी किया गया है उस सभी का हिंदू समाज ने और इस नगर के नागरकों ने समर्थन किया है और उशी के समर्थन में पूरा नगर पूरा जिला आज एकत्रत होकर के उत्रा है क्योंकि समाज में सीये के संबंद में अनेक प्रकार की बरांतियां पहलाई जा रही है नाना प्रकार से अन समाज के लोगों को बहका करके और उनसे उपद्रों कराने का प् कानून पारित किया है उस कानून का ये जला भी समर्थन करता है। इवां बांगला देश में वहां की अल्प संख्यक हिंदू समाज है जो वहां पर प्रताड़त है। शराब मंडी कर दी गई है। सरकार गाउं गाउं में शराब बेचने में लगी है। किसान और युवा परिशान हो रहा है। किसानों को भिकारी बना दिया गया है। मोखे मंतरी भुपेश बगेल का जब कारे करने का मन नहीं होता तो कमेटी बना देते हैं 36 गर जंता कॉंगरेस की सुप्रीमो अजीत जोकी ने भुपेश बगेल सरकार पर निशाना साथते हुए कहा कि सरकार अपने कोई भी वादे पूरे नहीं कर रही है प्रदेश का किसान परेशान हो रहा है उसकी धान की खरीदी सई दाम में नहीं की जा रही है मोखे मंतरी भुपेश बगेल को जब कारे नहीं करना होता है तो वो कमेटी बना देते हैं निकाय चुनाव को अप्रत्यक्ष प्रणाली से कराय जाने को लेकर राज सरकार को आड़े हातों लेते हुए जोगी ने कहा कि अप्रत्यक्ष चुनाव करा कर कॉंग्रेस अपनी चाल में काम्याब हो गई सरकार ने प्रदेश में पूर्ण शराब बंदी कराने के बाद कही थी लेकिन भुपेश बखिल सरकार ने यहां शराब मंडी बना दी है सरकार गाउं गाउं जाकर शराब बेच रही है एक गाउं में चार दुकानों में शराब बाटी जा रही है यह सरकार जो मुद्दों पर बनी थी जिस आशा और उमीद के साथ बनी थी वो सब बातें पूरी नहीं कर पा रही है इन्हों ने कहा था हम पूरी सराब बंदी कर देंगे यहां तो पूरी शराब मंडी खुल गई गाउं गाउं में सरकार खुदी दारू बेच रही है और ए तो उसको मावारी रोजगारी वेतन बत्ता देंगे शायद संबता 2100 रुपए का इन्होंने वादा किया था वह भी नहीं कर रहे हैं एक जो सबसे बड़ी तकलीफ आजकल हो रही है वह यहां के किसानों को हो रही है धान खरीदी को लेकर बोल तो जरूर दिया है कि 25 में ख किसानों को परिशान किया जा रहा है किसानों को भिकारी बना दिया गया है सरकार कहती है कि एक खरीदी केंद्र से समीती धान खरीदेंगे उससे ज्यादा खरीदी नहीं होगी पैसे का प्रबंध ना होने के करण सारे विकास कारे ठप पड़े हुए हैं ना तो ठेकेदारो को कारी के लिए पैसा दिया जा रहा है ना ही अधिकारियों को बोपाल क्राइम ब्रांच ने नकली जीन्स बेचने वालों पर बड़ी कारवाई करते हुए करीब 10 लाग का नकली समान जब्त किया बताया जा रहा है कि branded company का tag लगा कर नकली जीन्स को मार्केट में बेचा जा रहा था माफियाओं के खिलाफ चल रही कारवाही के तहट नकली कपड़ा बेचने वालों पर crime branch ने बड़ी कारवाई को अंजाम दिया है भोपाल crime branch ने मारवाडी रोड पर बनी एक दुकान पर छापा मार कारवाई करते हुए नकली माल जब्त किया है crime branch ने 10 लाख करीब का नकली माल जब्त किया बताया जा रहा है कि ये लोग नकली जीन्स में branded tag लगा कर वेच रहे थे ये दुकान चार मंजिला इमारत में चलाई जा रही थी crime branch ने नकली माल को जब्त कर जान शुरू कर दी है सिंगरॉली में पांच वर्ष से फरार चल रहे एक आरोपी को पुलिस ने गरफतार कर लिया है आरोपी पर 5000 का इनाम खोशित था बताया जा रहा है कि आरोपी ने अपने साथियों के साथ मिलकर एक व्यक्ति से मार पीट की थी और तभी से फरार था सिंगरॉली में बर्गवा पुलिस ने 5000 के इनामी आरोपी जियार राम बैगा को देवसर पस से गरफतार कर लिया है आरोपी 2015 से फरार बताया जा रहा था और उनका जुलूस निकाला, पुलिस ने इन लोगों को उठक बैठक लगवाई और इन्हें मुर्गा भी बनाया। इन्हें मुर्गा बनवाया। ये लोग लंबे समय से शराब की तसकरी से जुड़े हैं और इन्हें पुलिस कारवाई का कोई दर नहीं था। इन बदमाशों का खौफ खत्म हो इसलिए पुलिस ने इनका जुलूस निकाला। इस बुलिटन में फिल हाल इतना हैं आप देखते रहे हैं दखल निउस दखल आपके हक में। संगित की स्वद लहरियों से सांस्क्रित एक टाने बाने था। चंबल के पीड़ों से नक्सलवादियों के गर था। जोपड़ी से महलों था। ठेलों से मेलों था। आप देख रहे हैं दखल्यू